हेलो दोस्तो आज मैं रिव्यू करने वाला हूँ फिरीगो पौडर के बारे में और आपको पूरे बताऊंगा फिरीगो पौडर के बारे में कौन सी कंप्रेम लाती है कितने रूपे का आता है यूज क्या है साइड इफेक्ट क्या है डोज क्या है सब कुछ बताऊंगा तो आपको पुरा जानने के लिए लास तक वीडियो देखना होगा दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि इसमें कौन सा कंटेंट या कौन सा साल्ट डाला गया है दोस्तों इसमें जो साल्ट है वो लेक्टिटोल मोनोहेडरेट है और इसापोगोल हसक है दोस्तों जो लेक्टिटोल है वो हमारे डाजेस्टिव सिस्टम के लिए बहुत ही यूजफूल है बहुत ही लाबदायक है और इस अपोगोल दोस्तों लाग जेटू है जो की हमारे digestive system में बहुत ही helpful है दोस्तों फिरुगो जो है वो हमारे digestive system से जो भी related बिमारिया होती है वो सबको दूर करता है दोस्तों एक एक करके आप हम इसके यूज के बारे में जा लेते हैं सबसे पहला जो इसका यूज है दोस्तों कब्ज है ये कब्ज के लिए बहुत ही बेहतरीन दवा है constipation के लिए बहुत ही बेहतरीन दवा है दोस्तों अगर आपका bathroom साफ नहीं हो रहा है आपको कब्ज की सिकायत है तो फिरुगो best medicine है आपके कब्ज दूर करने के लिए दोस्तों इसके और भी बहुत सारे यूज है जैसे कि आपको पेट साफ नहीं हो रहा है आपको खाना हजम नहीं हो रहा है आपका जो bathroom है बहुत टाइट हो रहा है तो ये सब में ये बहुत ही उपयोगी दवा है दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं कौन सी company मनाती है कितने रुपय काता है दोस्तों ये जो अलंबिक company मनाती है अलंबिक company बहुत ही famous company है उसने market को बहुत अच्छे अच्छे brand दिये हैं जो कि doctor को बहुत trust है इस company पे इसलिए doctor ये brand बहुत ज्यादा प्रिस्काइब भी करते ह दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं इसके price के बारे में तो 206 रुपय का है और यह है 90 ग्राम का 206 रुपया दोस्तों यहां पे लिखा है 180 ग्राम भी available है मतलब 90 ग्राम तो यह ही है 180 मतलब इससे बड़ा भी पैक available है दोस्तों यहां पे इसका कुछ दिया गया है कि कितना जो डाला गया है 10 ग्राम जो है लक्टी टोल डाला गया है इसा पुल हास के जो है 35 ग्राम डाला गया है दोस्तों इसका जो यूज इसमें बताया गया है लिखा गया है कि कांश्टी पेशन में होता है और दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं कि इसको दोज क्या है दोस्तों जो आपको दो चमच लेना है और एक गिलास में डालके आपको अपने सबसे पानी डालके फेड़के भी पी सकते हैं या तो जो चमच आप ऐसे खा लें उसके बाद पानी पी लें यह इसी तरीका है इसमें तो अलग ही लिका है दोस्तों दिन में दो बार एक या दो बार आपको या खाना खाने के साते लोग दोस्तों इसमें आ है वही सा पताया है कि रूं टम्प्रेचर कैसा क्या रखना है घलतीय देहां में चीज़ेंट्पों समस्या का Medley Gupta बहुत ही बेdotर निवा है और 206 रुपराだ में एलम्बिक कंपने मनाती है और इसमें जो कांटेंट है वो इसापकोल है और लाक्टिटोल है जो कि हमारे डाचेस्टिय सिस्टम के लिए बहुत हेल्पुल है दोस्तों आज की वीडियो के इतना ही मिलते हैं वीडियो में